Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो हमारा जो चैप्टर चल रहा था राजस्थान के प्रमुख लोक नृत्य, जिसमें हमने क्षेत्रीय लोक नृत्य के बारे में पढ़ा, व्यावसायिक लोक नृत्य के बारे में पढ़ा। तो चलिए थर्ड नंबर पर आते हैं जनजातियों के नृत्य। तो जनजातियों में कौन-कौन से नृत्य किए जाते हैं? तो जनजातियों का चैप्टर मैंने पढ़ा दिया था कि राजस्थान में कौन सी जनजाति किस क्षेत्र में निवास करती है। तो चलिए सबसे पहले हम भीलों के प्रमुख लोक नृत्यों की बात करने वाले हैं। तो देखिए फर्स्ट नंबर पर है गैर नृत्य। गैर नृत्य जो कि घेर से बना है, ठीक है, गैर जो है वह घेर शब्द से बना है। इसका मतलब ये है कि ये नृत्य जो है वो घेर में किया जाता है, गोल घेरे में किया जाता है और यह केवल पुरुषों के द्वारा किया जाता है। इसमें भी गीदड़ नृत्य की तरह ही दो डंडे हाथ में ले लेते हैं और गोल गोल जो है वृत्ताकार में घूमकर ये नृत्य होता है। तो देखिए मुख्यतः फागुन मास में भील पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है गैर नृत्य। तो होली के दूसरे दिन से ही ये स्टार्ट हो जाता है और लगभग पंद्रह दिन तक गैर नृत्य होता है। तो इस नृत्य में देखिए घेर को ही गैर कहा गया है। तो इस तरीके से गोल सर्कल में ये लोग नृत्य करते हैं और यहाँ पर तीन कदम आगे जो है पहले पैर रखा जाता है, फिर एक कदम पीछे रखा जाता है। इस तरीके से गोल गोल घेरा करते हुए नृत्य होता है। ढोल, बांकिया, थाली जो है इसके प्रमुख वाद्य यंत्र होते हैं। और यहाँ पर याद रखना है कि नर्तकों को गैरिये कहा जाता है और इनके हाथों में जो डंडे होते हैं उनको खांडा कहा जाता है, ठीक है। ये दो पॉइंट आप ध्यान में रखेंगे। बांकिया व थाली प्रमुख वाद्य यंत्र हैं। मेवाड़ के साथ में बाड़मेर के कनाड़ा गांव का गैर नृत्य प्रसिद्ध है। एग्जाम में इस तरीके से पूछा जाएगा, कनाड़ा गांव के बारे में तो नहीं पूछेगा, ऐसे पूछेगा कि गैर नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है, तो बाड़मेर और मेवाड़ का प्रसिद्ध है। गैरिये यानी जो नृत्यकार होते हैं वह विचित्र प्रकार की वेशभूषा धारण करते हैं और कमर से नीचे जो है वो आंगी पहनते हैं, ठीक है। और इसके साथ में जो है गीत भी गाते हैं ये लोग। नेक्स्ट देखें गवरी या राई नृत्य, यह भी भीलों के द्वारा ही किया जाता है और ये नृत्य जो है वो शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित है। तो यहाँ पर कथा में जो जो होता है उस तरीकों को नृत्य के रूप में दर्शाया जाता है। तो कहानी क्या है इसमें थोड़ा याद रखेंगे एग्जाम टाइम में याद रखने के लिए कि हमने गवरी या राई नृत्य पढ़ा था जो कि भील लोगों के द्वारा किया जाता है और जो कि शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित था। तो यहाँ पर एक राक्षस होता है भस्मासुर नाम का। तो ये क्या करता है, इसको जो है पूरे विश्व पर राज करना था, तो इसके लिए वह तपस्या करता है शिव की। तो शिव तो होते हैं भोले और सबसे पहले वरदान देते हैं शिव, ये हम सभी जानते भी हैं।
तो शिव से वरदान जो है ये माँगता है घोर तपस्या करने के बाद। तो शिव जी जो है वो प्रसन्न होकर कहते हैं कि मांग लो कोई भी वरदान। तो ये माँगता है कि मुझे तो अमरत्व होने का वरदान दीजिए, लेकिन शिव जो है कहते हैं ऐसा वरदान जो नहीं दिया जा सकता है, कुछ और मांगिए। तो भस्मासुर कहता है कि मैं जिस पर भी हाथ रखूँ और वो चीज भस्म हो जाए, ऐसा मुझे वरदान दीजिए। तो भगवान जो है वरदान ऐसा दे देते हैं। तो भस्मासुर ये चाहता है कि अब ये जो वरदान है काम करेगा या नहीं करेगा, तो ये कैसे आजमाया जाए। तो भस्मासुर जो है भगवान शिव के ऊपर ही हाथ रखकर ये देखना चाह रहा था कि भस्म होते हैं या नहीं। तो शिव भगवान जो हैं वह वहाँ से जान बचाकर जो है विष्णु भगवान के पास चले जाते हैं और अपनी बात जो है वो बताते हैं कि किस तरीके से भस्मासुर ने तपस्या की और प्रसन्न होकर मैंने उसे एक वरदान दे दिया है। तो अब वह मेरे सर पर ही हाथ रख के उस वरदान को आजमाना चाहता है। तो उसी वक्त विष्णु भगवान जो है भस्मासुर का अंत करने के लिए मोहिनी का रूप धारण कर लेते हैं, ठीक है, जो कि बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो भस्मासुर जो है शिव जी को भस्म करने के लिए जब उन्हें ढूंढ रहा था तो मोहिनी के रूप में विष्णु भगवान सामने प्रकट हो जाते हैं। मोहिनी की सुंदरता से मुग्ध होकर भस्मासुर वहीं रुक जाता है और मोहिनी से विवाह करने का प्रस्ताव रखता है। उसे नहीं पता था ये तो भगवान विष्णु है। तो मोहिनी जो है वो क्या कहती हैं कि वह उसी युवक से विवाह करेंगी जो कि मेरी तरह ही नृत्य करने में कुशल हो। तो भस्मासुर कहते हैं कि आप ही मुझे ये सिखा दो क्योंकि मुझे तो नहीं आता नृत्य करना। तो मोहिनी जो है यह सिखा रही होती हैं और इस तरीके से भस्मासुर जो है वो अपने सर पर हाथ रखता है और भस्म हो जाता है, ठीक है। तो जो समस्या थी भगवान शिव के आगे वो भी समाप्त हो जाती है। तो यही कथा जो है नृत्य के रूप में इस गवरी या राई नृत्य में दिखाई जाती है। अगला देखें द्विचक्की नृत्य, यानी कि दो बार चक्कर लगाना, इस तरीके से नृत्य करना। तो भीलों के द्वारा ये जो नृत्य है ये युगल नृत्य है, यानी इसमें स्त्री और पुरुष जो हैं वो दोनों नृत्य करते हैं। विवाह के अवसर पर ही ये नृत्य जो है वो किया जाता है। तो इसमें विशेष ध्यान ये रखना है कि ये द्विचक्की नृत्य है, यानी इसमें पुरुष जो है वह बाहर की तरफ जो है वो गोल वृत्ताकार में नृत्य करते हैं, महिलाएँ जो हैं वह अंदर की तरफ जो है नृत्य करती हैं, ठीक है। थोड़ा सा ये ध्यान में रखिए क्योंकि बहुत ज्यादा डीप में जाकर यदि क्वेश्चन एग्जामिनर रखता है तो ऐसे पूछ सकता है कि महिलाएँ जो हैं उस वृत्ताकार में अंदर की तरफ नृत्य करती हैं या बाहर की तरफ नृत्य करती हैं। तब आप बताएँगे कि महिलाएँ जो हैं वह अंदर की तरफ नृत्य करती हैं।
तो ये नृत्य जो है युगल नृत्य है, एक तो ये बात आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए युद्ध नृत्य। युद्ध नृत्य जो कि एक खतरनाक नृत्य जो है वह भी माना जाता है भीलों के द्वारा, और इस पर जो है पाबंदी भी लगा दी गई है। भीलों द्वारा पहाड़ी क्षेत्रों में तलवार, भाले, बर्छी के साथ किया जाने वाला नृत्य युद्ध नृत्य कहलाता है। अब इस नृत्य में जो भील पुरुष हैं वो नकली लड़ाई जो है उसका प्रदर्शन करते हैं, ऊंची ऊंची आवाजें जो है वह निकाली भी जाती हैं, लेकिन कई बार जो है इस नृत्य में खून खराबा भी हो जाता है, तो जिस वजह से भारत सरकार ने इसे बंद कर दिया है और ये उदयपुर साइड में ही ये नृत्य किया जाता था और अब ये वर्तमान में नहीं होता है। फिर देखें घूमरा नृत्य, महिलाओं के द्वारा ही ये नृत्य किया जाता है। गुजरात के गरबा से मिलता जुलता है ये घूमरा नृत्य। उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा जो है यहाँ पर ये नृत्य होता है। तो यहाँ पर मांगलिक अवसर पर ही ये नृत्य जो है वो किया जाता है। अर्धवृत्ताकार घेरे में महिलाएं इस नृत्य को करती हैं। इस नृत्य में दो जो हैं दल होते हैं, एक दल गाने का काम करता है, दूसरा दल जो है वो नाचने का काम करता है। नेजा नृत्य, नेजा नृत्य को हम खेल नृत्य भी कहते हैं क्योंकि ये खेल खेल में ही इस नृत्य का आयोजन किया जाता है। तो यहाँ पर पुरुष जो हैं वो खंबे पर बांधे नारियल को उतारने का प्रयास करते हैं। तो इस नृत्य में जमीन पर जो है वो बांस गाड़ देते हैं और उस पर नारियल या पैसा जो है वो बांध दिया जाता है। तो पुरुष जो है वह तो इसको उतारने का काम करते हैं और महिलाएं जो हैं वो उनको रोकती हैं। तो रोकने में उनके हाथ में जो छड़ी होती है, कौड़े होते हैं, उससे वह उनको रोकती हैं। तो छह बार तो उनको रोका जाता है और सातवीं बार महिलाएं खुद ही पीछे हट जाती हैं और पुरुष जो है वो नारियल उतार लेते हैं। लेकिन पहले छह बार में कोशिश की जाती है कि कोई भी पुरुष जो है उस नारियल को न उतार पाए, ठीक है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा ये नृत्य होता है, इसीलिए इसे खेल नृत्य भी कहा जाता है। तो यहाँ पर भीलों के जो प्रमुख लोक नृत्य वो हमने देखे। इसके अलावा भी कई लोक नृत्य हैं भीलों के द्वारा किए जाने वाले, जिसमें गौरी नृत्य है, रमणी नृत्य है। रमणी नृत्य को हम विवाह नृत्य भी कहते हैं, ठीक है। इस ये नृत्य जो है विवाह के अवसर पर जब मंडप जो है उसकी रस्म होती है उस समय ये नृत्य होता है, इसीलिए इसे विवाह नृत्य भी कहा जाता है। फिर मुखौटा नृत्य जो है, इसमें मुखौटा जो है वो धारण करके और फिर ये नृत्य किया जाता है, ठीक है। पाली नोच नृत्य है जो कि विवाह पर स्त्री पुरुष दोनों ही करते हैं। फिर देखिए गोसाई नृत्य, यह भी भीलों के द्वारा किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर एक नृत्य है हाथी मना नृत्य, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भील पुरुषों के द्वारा किया जाता है और विवाह के अवसर पर ये नृत्य होता है, ठीक है। कई बार एग्जाम में हाथी मना नृत्य के बारे में पूछा गया है। ये जो है पुरुष प्रधान नृत्य है, एक तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। और विवाह के अवसर पर बैठकर किया जाने वाला नृत्य है हाथी मना नृत्य, विशेषकर उदयपुर के क्षेत्र में हाथी मना नृत्य किया जाता है, ठीक है। तो हमने भीलों के प्रमुख लोक नृत्य पढ़े। तो भीलों के प्रमुख लोक नृत्य कौन कौन से होते हैं, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। हमने पहले जो है गैर नृत्य के बारे में पढ़ा, गैर नृत्य जो कि कैसे गोल घेरे में किया जाता है, ठीक है, और जो नर्तक होते हैं उनको गैरिय कहा जाता है। और बीकानेर और मेवाड़ में विशेषकर जो है ये गैर नृत्य होता है। दूसरा हमने गवरी और राई नृत्य देखा, तो शिव और भस्मासुर की कथा आपको याद रखनी है। द्विचक्की नृत्य देखा, युगल नृत्य है, विवाह के अवसर पर होता है, महिलाएं अंदर करती हैं नृत्य और पुरुष जो है वो गोल घेरे में बाहर नृत्य करते हैं। फिर हमने युद्ध नृत्य देखा जो कि भीलों के द्वारा ही किया जा रहा है, तलवार, भाले, बर्छी के साथ करते हैं ये, और अब ये बंद हो चुका है। घूमरा नृत्य जो कि केवल महिलाओं के द्वारा किया जाता है, ठीक है, उदयपुर डूंगरपुर साइड में। नेजा नृत्य, वहां पर आप लोग जो है नारियल की बात याद रखिएगा कि नारियल जो है वह पुरुष जो है उसको प्रयास करते हैं लेने का और महिलाएं जो है उनको रोकती हैं, ठीक है। फिर हमने हाथी मना नृत्य देखा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, केवल पुरुषों के द्वारा वो नृत्य होता है विवाह के अवसर पर। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है गरासिया जनजाति के नृत्य। तो यहाँ पर एक तो नाम याद रखेंगे, गरासिया जनजाति के कौन से नृत्य होते हैं, गाने की तरह आपको ये नृत्य याद रखने हैं, ठीक है। कैसे, चार पांच बार ये बोलेंगे आप, मांदल, लूर, वालर, गौर, कूद, जवारा, मोरिया, ठीक है। मांदर, लूर, वालर, गौर, कूद, जवारा, मोरिया, ऐसे आप जो है वो गाने की तरह इसको बोलेंगे, ठीक है। एक तो आप ये याद रखेंगे। दूसरा आपको ये याद रखना है कि इनमें से कौन सा नृत्य जो है वो केवल पुरुषों के द्वारा हो रहा है और केवल महिलाओं के द्वारा हो रहा है, या युगल नृत्य है जो दोनों ही करते हैं। तो यहाँ पर मांदल और लूर जो है वो केवल महिलाएं करती हैं, ठीक है, याद रखना है। और केवल यहाँ जो मोरिया नृत्य है, तो मोरिया बागा में आपने गाना सुना है तो वहां पर आपको वहां कौन दिखाई देती है, महिला दिखाई देती है, लेकिन उसका अपोजिट यहाँ याद रखें कि मोरिया नृत्य जो है वो केवल पुरुषों के द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। वालर, गौर, कूद, जवारा ये युगल नृत्य हैं जो कि स्त्री पुरुष दोनों करते हैं। तो ये चीज आप बहुत अच्छे से ध्यान में रखिएगा कि गरासिया जनजाति के जो ये लोक नृत्य हैं इनके नाम आप विशेषकर याद रखेंगे, कौन सा जो है वो पुरुष के द्वारा ही हो रहा है, कौन सा महिलाओं के द्वारा हो रहा है और कौन से जो है स्त्री पुरुष दोनों ही करते हैं। तीसरा क्वेश्चन जो है यहाँ पर ये भी बनता है कि यहाँ पर दो नृत्य ऐसे हैं जिसमें कोई भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो जिसमें वालर नृत्य और कूद नृत्य, ये दोनों ऐसे नृत्य हैं जिसमें कोई भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। युगल नृत्य है, स्त्री पुरुष दोनों के द्वारा किए जाते हैं। इस चीज को आप बार बार बोलिएगा, ठीक है। कैसे, मादल, वालर, गौर, लूर, कूद, जवारा, मोरिया, एक तो ये गरासिया जनजाति के लोक नृत्य हैं।
मादल और लूर जो है वह केवल महिलाएँ कर रही हैं, मोरिया जो है वो केवल पुरुष कर रहे हैं, ठीक है। एग्ज़ाम में यदि याद नहीं आए तो आपको मोरिया जो गाना है वो याद करिएगा कि उसमें जो है महिला गा रही है लेकिन यहाँ उसका अपोजिट है। वालर, गौर, कूद, जवारा ये युगल नृत्य है। वालर और कूद जिसमें कोई भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो आपको यहीं पर याद भी हो गया होगा क्योंकि दो तीन बार मैंने ही आपको यहाँ पर बता दिया। नेक्स्ट देखिए मांदल नृत्य किसके द्वारा हो रहा है? गरासिया जनजाति के द्वारा, ठीक है। और ये केवल महिलाओं के द्वारा किया जाता है। जैसा कि पता है कि मांदल नृत्य है तो मांदल वाद्य यंत्र का प्रयोग तो इसमें किया ही जाएगा और महिलाएँ जो है इसमें भी गोल घेरा बनाकर डांस करती हैं। अक्सर हम देखते हैं सीरियल में, टीवी में देखते हैं हम कि वहाँ पर जनजाति जो है वो कैसे डांस करती है, गोल घेरे में और एक दूसरे का हाथ पकड़ कर करती है या दो डंडे लेकर हाथों में, और फिर करते कैसे हैं, गोल घेरे में ही वो लोग करते हैं। उसके बाद देखिए लूर नृत्य। लूर नृत्य जो है वो केवल महिलाओं के द्वारा किया जाता है। यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर दो जो है वो दल होते हैं, ठीक है। तो एक दल जो होता है वह वर पक्ष का होता है और दूसरा दल जो है वो वधु पक्ष का होता है। तो आपस में ही ये सवाल जवाब करते हुए और नृत्य करते हैं, ठीक है। और लूर गोत्र की महिलाएँ जो हैं लूर नृत्य को करती हैं। फिर देखिए मोरिया नृत्य है, तो अब आपको याद होगा मोरिया नृत्य जो है वो केवल पुरुष जो करते हैं, इसे विवाह के अवसर पर ये नृत्य किया जाता है। और नृत्य शादी में गणपति स्थापना के बाद जो है वो अक्सर रात में ये नृत्य होता है। नेक्स्ट देखिए वालर नृत्य। वालर नृत्य जो है एक युगल नृत्य है, इसमें स्त्री पुरुष जो है वो दोनों ही नृत्य करते हैं और ये भी शादी के अवसर पर ही होता है। तो अक्सर जो भी नृत्य हैं वो विवाह के अवसर पर ही किए जाते हैं। तो यहाँ पर कोई भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि एग्जाम में आ सकती है, क्योंकि जो भी लाइनें बिल्कुल अलग होती हैं, हटके होती हैं, एग्जामिनर वही क्वेश्चन पूछता है। कूद नृत्य, यह भी एक युगल नृत्य है और इसमें भी कोई वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। और तालियाँ बजाते हुए ये नृत्य किया जाता है। फिर देखिए जवारा नृत्य। जवारा नृत्य जो है किससे संबंधित है? ज्वार की बालियों से संबंधित है। तो आपको भी याद होगा कि हम सभी भी होलिका दहन के समय क्या करते हैं कि ज्वार की बालियाँ जो है हाथ में लेकर और जो अग्नि होती है उसके चारों तरफ परिक्रमा लगाते हैं, ठीक है। तो वहाँ से आप ये याद रखें, ज्वारी जो ज्वारा नृत्य है, जवारा नृत्य, ये युगल नृत्य है और गरासिया जनजाति का ये नृत्य है। स्त्रियाँ हाथ में जवारों की बालियाँ लिए हुए ये नृत्य करती हैं।
फिर देखें गौर नृत्य। गौर नृत्य जो है, यहाँ पर स्त्री पुरुष दोनों ही नृत्य करते हैं, इसीलिए ये युगल नृत्य की श्रेणी में आ जाएगा। गणगौर के अवसर पर शिव पार्वती को खुश करने के लिए ये नृत्य किया जाता है। तो गौर नृत्य जो कि गरासिया जनजाति का नृत्य है और यह कब किया जाता है? गणगौर पर किया जाता है। तो आप जो है याद रखेंगे, गौर नृत्य, जवारा, मांदल, लूर, मोरिया, कूद, ये सभी गरासिया जनजाति के प्रमुख लोक नृत्य है। अगला देखें कथौड़ी जनजाति के नृत्य। तो इसमें सबसे पहले है मावलिया नृत्य। तो कथौड़ी जनजाति में मावलिया नृत्य जो है वो नवरात्रि के अवसर पर पुरुषों द्वारा किया जाता है। यहाँ पर 10-12 पुरुषों द्वारा ये नृत्य जो है वह किया जाता है, ठीक है। साथ में ढोलक और बांसुरी जो है ये लोग बजाते हैं और ये नृत्य जो है उदयपुर का प्रसिद्ध है। फिर देखें होली नृत्य। तो होली नृत्य तो होली पर ही किया जाता है। होली के अवसर पर महिलाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य जो है वो होली नृत्य कहलाता है। पुरुष ढोलक, पावरी और बांसुरी बजाते हैं, महिलाएं जो हैं वो पिरामिड बनाते हुए नृत्य करती हैं। तो यहाँ पर आप लोग जो हैं कथौड़ी जनजाति के दो ही नृत्य याद रखेंगे, मावलिया और होली नृत्य। फिर देखें मेवों के नृत्य। तो मेव हमें कहाँ पर मिलेंगे? मेव जो है वो अलवर भरतपुर का इलाका जो है वहां पर मिलते हैं। तो यहाँ पर रणबाजा और रतबई, ये दो जो हैं वो प्रमुख नृत्य हैं। किसके? मेव जाति के, ठीक है। दोनों ही रा से ही स्टार्ट हो रहे हैं। रणबाजा और रतबई मेवों के प्रमुख लोक नृत्य हैं। तो रणबाजा जो है यह युगल नृत्य है, इतना याद रखना है, ठीक है। और ये नृत्य जो है इसमें तलवार, भाला, कटार, बर्छी लेकर युद्ध करते हुए या युद्ध का नाटक करते हुए ये नृत्य होता है, ठीक है। अलवर का सबसे प्रसिद्ध है रणबाजा नृत्य। रतवई नृत्य जो है ये मेव महिलाएं करती हैं और पुरुष जो है वो वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ केवल मेवों के नृत्य दो ही याद रखने हैं, रणवाजा और रतबई। फिर देखिए गुर्जरों के नृत्य। तो गुर्जर जाति के दो ही प्रमुख नृत्य जो हैं इंपॉर्टेंट हैं बहुत ज्यादा, एक तो झूमर नृत्य है और दूसरा चरी नृत्य है। तो चरी नृत्य के बारे में एग्जाम में यहाँ से प्रश्न उठता है कि इसकी जो प्रसिद्ध नृत्यांगना है फलकूबाई, उनके बारे में प्रश्न किया जाता है। तो चरी नृत्य जो है वो चरी से संबंधित है। इसमें क्या होता है कि जो महिला होती है वो अपने सर पर सात आठ चरी जो है वो रखती है, ठीक है, जिसमें ऊपर क्या करते हैं ये इसके ऊपर जो है वो आग वगैरह जलाती हैं और फिर नृत्य करती हैं। तो ये भी एक कठिन नृत्य है। तो विशेष तौर पे आप याद रखिएगा कि ये एक व्यावसायिक लोक नृत्य है जो कि गुर्जर जाति का प्रसिद्ध है। फलकूबाई इसकी प्रसिद्ध व महान नृत्यांगना है, ये याद रखिए। किशनगढ़ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है चरी नृत्य, ठीक है।
वर्तमान में मोहन सिंह गौड़ व सुनीता रावत जो है इसके मुख्य कलाकार हैं। फलकूबाई तो याद ही रखिए, पूछा जा सकता है कि चरी नृत्य के प्रमुख जो है कलाकार कौन सा नहीं है, फलकूबाई, मोहन सिंह गौड़ और सुनीता रावत, और एक जो है अन्य नाम किसी और का होगा, ठीक है, तो याद रखें। कलश यानी चरी रखकर उसमें कपास के बीज जलाकर सिर पर रखकर जो है ये नृत्य किया जाता है, ठीक है, तो चरी से ही याद रखना है कि चरी रखकर। मुख्यतः मांगलिक अवसरों पर ये नृत्य किया जाता है और अब ये एक व्यावसायिक लोक नृत्य बन चुका है। तो व्यावसायिक लोक नृत्य में तो याद ही रखें चरी नृत्य है और ये गुर्जर जाति का प्रमुख लोक नृत्य है, ठीक है। साथ में ढोल, बांकिया, थाली जो है इसके प्रमुख वाद्य यंत्र हैं। बार बार यदि आप इनको पढ़ेंगे तभी आपको ये चीजें याद होंगी, क्योंकि राजस्थान का art and culture जो है वो बिल्कुल फैक्चुअल है। यहाँ पर आपको फैक्ट जो है वो बहुत ज्यादा याद करने पड़ते हैं, ठीक है। और जो फैक्ट याद कर लेते हैं तो नंबर भी उन्हीं बच्चों के अधिक आते हैं, ठीक है। तो आपको भी याद करना है। फिर देखिए घुड़ला नृत्य, तो घुड़ला नृत्य जो है वो मारवाड़ में जोधपुर का प्रसिद्ध है। जब हमने त्योहारों के बारे में बात की थी तब मैंने इसकी स्टोरी भी आपको सुनाई थी, ठीक है। तो यहाँ पर घुड़ला जो है वो अजमेर का क्या था, सूबेदार था, जिसने जोधपुर गांव में जो कुछ कन्याएं थीं गणगौर की पूजा करने जा रही थी तो उनका क्या कर लिया था, अपहरण कर लिया था। तो मारवाड़ के शासक जो राव सातल थे उन्होंने इस घुड़ला को मारकर इसकी गर्दन काट के उन लड़कियों को दे दी थी, ठीक है। और फिर लड़कियों ने पूरे शहर में उस गर्दन को घुमाया था। और जो घुड़ला की बेटी है गिंदोली, तो उसका नाम भी आता है यहाँ पर कि जो गिंदोली है उसके कहने पर जो मारवाड़ की लड़कियां थी, महिलाएं थी, इन्होंने नृत्य जो है वो प्रारंभ किया था, ठीक है। इस नृत्य में महिलाएं जो हैं वो क्या करती हैं, छेद किए हुए मटके में दीपक रखती हैं और फिर नाचती हैं। तो महिलाओं के सिर पर छिद्रित मटके जिनमें जलते हुए दीपक रखे जाते हैं और फिर ये नृत्य होता है। कब होता है? चैत्र कृष्ण अष्टमी को। अजमेर के सूबेदार मल्लू खां का सेनापति था घुड़ले खां। तो इसने पीपाड़ गांव जो था उसमें 140 कन्याओं, तो यहाँ पर 140 हैं, 200 हैं, ठीक है, तो ये मैटर नहीं करता है। आप तो याद रखें कि पीपाड़ गांव की कुछ कन्याएं जो थी उनका अपहरण कर लिया था, ठीक है। और मारवाड़ के सातल देव ने इस गुडले खां को मार दिया था, गर्दन जो है इन कन्याओं को दे दी थी। सर्वप्रथम यह नृत्य जो है गुडले खान की बेटी गिंदोली ने गणगौर उत्सव के समय शुरू किया था। तो ये थोड़ा आपके लिए नई लाइन है, इसे आप याद रखिएगा।
फिर देखें सहरिया जनजाति के नृत्य। तो सहरिया जनजाति कहाँ निवास करती है, सबसे पहले आपको ये याद आना चाहिए। तो बारां जिले के किशनगंज और शाहबाद तहसील में ये निवास करती है। इसके जो प्रमुख लोक नृत्य हैं उनके नाम याद रखने हैं। शिकारी नृत्य, इंद्रपुरी नृत्य, बिछुआ नृत्य, सांग नृत्य, लहंगी नृत्य और छेला नृत्य, ठीक है। जिसमें शिकारी नृत्य, शिकार कौन करता है? पुरुष करते हैं, तो ये नृत्य शिकारी नृत्य पुरुषों के द्वारा होता है। इंद्रपुरी नृत्य विवाह के अवसर पर पुरुष ही करते हैं, महिलाओं का भेष धारण करके। बिछुआ नृत्य जो है ये कौन करती हैं? ये महिलाएं करती हैं सामूहिक रूप में, ठीक है। नेक्स्ट जो है सांग नृत्य, ये एक युगल नृत्य है। लहंगी नृत्य यह भी युगल नृत्य है और छेला नृत्य जो है यह भी युगल नृत्य है। तो तीन तो इसके युगल नृत्य हैं जो स्त्री पुरुष दोनों करते हैं। शिकारी नृत्य जो है और इंद्रपुरी नृत्य पुरुष करते हैं और बिछुआ नृत्य स्त्रियां करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो आपके सभी जनजातियों के जो लोक नृत्य हैं वो होते हैं पूरे। उसके बाद देखिए एक नृत्य है घूमर नृत्य। अब ये नृत्य जो है जिसे हम राजस्थान का राजकीय नृत्य कहते हैं, ठीक है। और विशेषकर जो मेवाड़ में राजघराने की महिलाएं जो हैं गणगौर के अवसर पर ये नृत्य किया जाता है। पूरे राजस्थान में ही घूमर नृत्य जो है वह किया जाता है। गणगौर देख लें, तीज देख लें, तो वहां ये नृत्य करते ही हैं, ठीक है। तो शेखावटी में इस घूमर नृत्य को लूर कहा जाता है। तो एक बात याद रखिए। देखिए थोड़ा सा सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि हम जो पढ़ रहे हैं ये लोक नृत्य पढ़ रहे थे, ठीक है, और दूसरी तरफ होता है शास्त्रीय नृत्य। तो यदि हम बात करें कि जो कथक है, कथक जो है वो एकमात्र जो है राजस्थान का शास्त्रीय नृत्य है, लेकिन हमें यहाँ पर राजस्थान के लोक नृत्य के बारे में पढ़ना था। तो थोड़ा सा सुन लीजिए, शास्त्रीय नृत्य वो होते हैं जिनमें नियम और कायदे होते हैं, ठीक है। और उत्तरी भारत में इसके दो घराने हैं कथक के, एक तो जयपुर घराना है और दूसरा लखनऊ घराना है। तो जयपुर घराना जो है ये कथक का सबसे पुराना हिंदू घराना है, जिसके प्रवर्तक जो है वो भानुजी महाराज हैं, तो आपने सुना होगा। और कलाकार और भी हैं जैसे बिरजू महाराज, वो भी जयपुर घराने से ही संबंधित है। दूसरा घराना जो है लखनऊ घराना है, तो ये नया घराना है। जयपुर घराना तो पुराना है और लखनऊ घराना जो है वह नवीनतम घराना है और मुस्लिम घराना जो है लखनऊ घराने को ही कहा जाता है, ठीक है। तो थोड़ा सा ये याद रखेंगे। कथकली जो है वो केरल का नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है, भरतनाट्यम तमिलनाडु का है।
और ये जो घूमर नृत्य है, ये नृत्य राजस्थान का राजकीय नृत्य है। लोक नृत्यों का सिरमौर, सिरमौर यानी कि ताज कहा जाता है इस नृत्य को। राजस्थान की आत्मा भी इसको कहते हैं। राजस्थान का राज्य या राजकीय नृत्य है। केवल महिलाएं जो हैं इस नृत्य को करती हैं। मांगलिक अवसर पर भी करती हैं, गणगौर पर भी किया जाता है और नवरात्रि पर भी ये नृत्य किया जाता है। ठीक है, इसी नृत्य को शेखावटी में लूर नाम से भी जानते हैं। तो लहंगे को गोल गोल घेर में घुमाया जाता है, तो उसी से जो है इसका नाम घूमर नृत्य पड़ा। तो थोड़ा सा ये आप याद रखेंगे। ठीक है, रजवाड़ी नृत्य भी इसको कहते हैं क्योंकि मेवाड़ के राजघराने की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। इसमें मुख्यतः हाथों का लचकपूर्ण संचालन जो है इसको ध्यान में रखा जाता है। ये कोई जनजातीय लोक नृत्य नहीं है, आप ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, ये कोई जनजातीय लोक नृत्य नहीं है घूमर नृत्य, ये तो राजकीय नृत्य है, पूरे राजस्थान में ये होता है। ढोल, नगाड़ा, सहनाई जो है इसके प्रमुख वाद्य यंत्र हैं। फिर देखिए लांगुरिया नृत्य करौली में किया जाता है, ये एक धार्मिक नृत्य है और केला देवी के लखी मेले में भक्तों के द्वारा ये नृत्य होता है। तो मेले में लाखों संख्या में जो है वो भक्त जुड़ते हैं और नृत्य किया जाता है। कौन सा? लांगुरिया नृत्य। लांगुरिया गीत भी है और लांगुरिया नृत्य भी है। गरबा नृत्य जो है ये गुजरात का है मुख्य रूप से, और यहाँ पर राजस्थान में, राजस्थान का जो दक्षिणी भाग है डूंगरपुर और बांसवाड़ा, यहाँ पर ये नृत्य होता है। कौन सा? गरबा नृत्य। तो चलिए यहाँ पर नोट में मैंने क्या लिखा है कि राजस्थान का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य जो है वह कथक है। घराना कौन सा है? जयपुर घराना है। प्रवर्तक जो है वो भानुजी महाराज हैं, ठीक है, और कलाकार जो हैं वो बिरजू महाराज हैं, इनका याद रखें। प्रेरणा श्रीमाली हैं, उदय शंकर हैं, सतारा देवी हैं, गोपी कृष्ण हैं, पंडित दुर्गालाल हैं और कुंदन लाल हैं। तो यहाँ पर आपका जो है राजस्थान के लोक नृत्य से संबंधित तो हर पॉइंट जो है वो पूरे होते हैं। बार बार इनको पढ़िएगा, देखिए राजस्थान के लोक नृत्य से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए, चाहे फर्स्ट ग्रेड में आए, second grade में आए, तो आप बिल्कुल सही कर पाओगे यदि आप इसे बहुत अच्छे से पढ़ोगे। बहुत ही ऑथेंटिक बुक से हर पॉइंट जो है वो यहाँ पर आपको दिया जा रहा है, ठीक है, तो इसका भरपूर फायदा उठाइए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जहां हम लोक नाट्य की बात करेंगे। Thank you.